भैया अब नहीं आता ना
कहाँ आएगा?
पार्टी वार्टी दे दोगे?
ले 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 ले।
देखिए QUESTION PAPER में पहले कौन सा क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना चाहिए। सिलेक्शन में भी कई बार दिक्कत हो जाती है कि हम गलत क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेते हैं, जिसकी वजह से हम काफी टाइम तक फंस जाते हैं और हमारा टाइम निकल जाएगा। टाइम तो उतना ही मिलना है, क्योंकि नॉर्मली होता क्या है कि कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं। और दूसरी क्या-क्या सावधानी बरतना है आपको एग्जाम में। पहली चीज, आंसर एक दूसरे से मैच ना करें, जो कि हम अक्सर करते हैं कि किसी का क्या एनपी आया, किसी का क्या जीपी आया, किसी का बैलेंस शीट का क्या आ रहा है। अगर आप मैचिंग करने लगोगे आपका पेपर पूरा नहीं होगा। आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना है कि भैया जो मैंने किया है ठीक है, क्योंकि बैलेंस शीट मिल जाने का मतलब हंड्रेड परसेंट ठीक नहीं है, कुछ एंट्री उसने छोड़ दिया हो तब भी मिल जाता है। और कई बार अपने लाइफ में ऐसा ऑब्जर्व भी किया होगा कि आपका आंसर ठीक था लेकिन दूसरे की वजह से आपने उसको काट के गलत कर दिया है। तो उस बात का ध्यान रखना है। पहले कौन से क्वेश्चंस को सेलेक्ट करना है। नंबर वन, आपको नंबर वन पे थ्योरी पार्ट को कवर करना चाहिए, आता है तो ठीक है ना, अब आ ही नहीं रहा और बोल रहे थ्योरी कर लेंगे। पहले पार्ट पे थ्योरी कवर करो। इसके पीछे लॉजिक और रीजन क्या है। थ्योरी कितना भी बड़ा आ जाए आपको आधा घंटे, क्योंकि देखो पाँच क्वेश्चन आ रहे हैं, तीन घंटे मिल रहे हैं, और पाँच क्वेश्चन तीन घंटे को पाँच से डिवाइड कर दो, एक क्वेश्चन के लिए कितने घंटे मिल रहे हैं, आधा घंटा, क्योंकि तीन घंटे में कितने मिनट होते हैं, एक सौ अस्सी, पाँच से डिवाइड कर दो, हाँ चालीस पे आप आधा मान के चलो ना, आधे घंटे मैंने एवरेज मान लेते हैं कि आधे घंटे के हिसाब से देखा जाए तो डेढ़ सौ मिनट में पेपर खत्म होना चाहिए, जो कि ऑलमोस्ट हो जाता है ढाई घंटा। तो मैं आप चालीस मिनट भी मान लो, तो थ्योरी को ना कितना भी ज्यादा थ्योरी हो जाए आपको याद अगर हो ना तो आप पच्चीस बीस मिनट से ज्यादा नहीं लोगे आप, यानी ये जल्दी कवरिंग हो सकता है। पहली बात थ्योरी अटेम्प्ट करना है। नंबर दो पे क्या अटेम्प्ट करना चाहिए सर? नंबर दो पे आपको इन्वेंट्री वाला क्वेश्चन कर लेना चाहिए, झंझटी खत्म, लीफो फीफो, उसमें टाइम टेकिंग लगेगा, फॉर्मेटिंग करने में मुश्किल नहीं होगा। नंबर दो पे इन्वेंट्री। नंबर तीन पे क्या करना है सर? नंबर तीन पे आप डेप्रीशिएशन करोगे, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं आएगा, सिंपल सा है, चेंज मेथड है, रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट होता नहीं, प्रोस्पेक्टिव चलता है, जो भी एसेट्स वैल्यू हो गया ये। नंबर तीन के बाद नंबर चार पे क्या करोगे आप, ब्रांच कर लोगे, ये भी आसान है, पी एंड एल ही तो बनाना है। नंबर छह पे क्या करोगे आप, डिपार्टमेंटल कर लोगे, नंबर सात पे आप करोगे फाइनल अकाउंट, जो कि कुछ बच्चे प्लान कर रहे थे कि पहले नंबर पे किया जाए, तो नंबर सात पे करना है ये आपको। इसके पीछे बेसिकली रीजन है क्योंकि इसके अंदर you know के आंसर क्या है, आपको पता है इसका आंसर क्या है, क्योंकि बैलेंस शीट का टोटल करने से आपको सीओटी मिल जाता है कि हमारे आंसर्स क्या है। और अगर आपको पता चल जाए ना कि आपका आंसर गलत है तो आप दोबारा क्वेश्चंस को पढ़ोगे, फिर उसी में लगे रहोगे और आपका एक से डेढ़ घंटा निकल जाएगा, बाकी सब छूट जाएगा। थ्योरी में कभी किसी से नहीं पूछोगे कि क्या लिखा है, जो लिख दिया सो लिख दिया, बात खत्म। इन्वेंट्री में हर किसी का अलग अलग आ सकता है, लास्ट में जो आपने कर दिया सो कर दिया। डेप्रिसिएशन कोई आंसर किसी का पता ही नहीं है कि ठीक होगा कि नहीं होगा, लेकिन इस सवाल के अंदर ऐसा होता है आपका बैलेंस शीट मैच नहीं होगा ना, डेफिनेटली पूछ लेगा तेरा बैलेंस शीट का टोटल क्या आ रहा है, एक बार ये पता चल जाए। अब उसने ये बता दिया, अब उसको ढूँढने में लगे हो लगे हो लगे हो लगे हो, कोई फायदा नहीं है, टाइम जा रहा है, तीन घंटे में आपको जो करना है वो करना है। लास्ट में आपको एनपीओ करना है, लेकिन एनपीओ को ना आप पहले नंबर पे भी कर सकते हो अगर आपका इसमें टॉपिक वाइज वाला क्वेश्चन आ जाए, जैसे कि कंज्यूम निकालना स्टॉक, याद है ना स्टॉक कंज्यूम कैसे निकालते हैं, या फिर सब्सक्रिप्शन कैलकुलेट करना या फंड बेस्ड accounting, तो उसे पहले नंबर पे निपटा दोगे। अगर फुल क्वेश्चन आता है इसमें से तो आप इसे लास्ट में लेके जाओ। हालाँकि क्वेश्चन आप ढाई घंटे का फॉलो करना, घड़ी लेके जाना है आपको, वॉच पहन के जाना है, और टाइम इस तरीके से लेके चलना है कि भैया पेपर हुआ, एक क्वेश्चन हमने उठाया तीस मिनट, अभी हमने अगर साढ़े ढाई बजे पेपर स्टार्ट किया या साढ़े नौ बजे जो भी चल रहा है, ढाई बजे स्टार्ट किया, तीन बजे तक क्वेश्चन वन खत्म हो जाना चाहिए, ये टारगेट होना चाहिए। आपका क्वेश्चन कर रहे हो तो बीच बीच में देखना भी नहीं, ऐसे ऐसे नहीं कि ढाई घंटे बाद देख रहे हो कि खत्म हो रहा है नहीं हो रहा। आपको हर पाँच सात मिनट बाद घड़ी को सामने रख के देखना है। कई बार ऐसा होगा आपके सामने कि ये क्वेश्चन चलो बीस मिनट में खत्म हो गया, ठीक है, अब अगले क्वेश्चन में आपको दौड़ भाग नहीं करना, आराम से करो, बिल्कुल रिलैक्स मोड में होके करो अगला क्वेश्चन। उसके ऊपर भी टाइमिंग चेक करते जाओ, टाइमिंग चेक करते करते मान लेते हैं अगले क्वेश्चन में ले गया पचास मिनट, अब आपको तैयार हो जाना है तीसरे क्वेश्चन में स्पीड बढ़ाने के लिए। अब आपको आराम नहीं करना, <laughs> गलत करने के लिए नहीं जाना आगे, आपको स्पीड बढ़ाने के लिए, मतलब भैया ऐसा क्वेश्चन सिलेक्शन करो जो कि 20 मिनट में हो जाए, 20 मिनट गवा चुके हो पहले, क्योंकि आप बचाना भी तो है, तब जाके पूरा पेपर अटेम्प्ट होगा। हालाँकि क्वेश्चन दिखने में लगता है पाँच क्वेश्चन, लेकिन वो पाँच लेंदी होता है, वो तीन घंटे भी कम। देखो एक जिसको कुछ नहीं आता होगा डेढ़ घंटे में कर लेगा पेपर, ठीक है? जिसको पूरा आता होगा उसका नहीं होगा, और वो शीट भी ज्यादा नहीं लेगा। जो ज्यादा शीट ले रहा है मतलब समझ जाओ कुछ नहीं आ रहा भाई उसे, वो फालतू के इधर उधर की कहानियां लिख रहा है। क्योंकि भैया इतनी शीटें मिलती है आपको, मेरे ख्याल कितने पेजेस का होता है वो शीट? बीस चौबीस। भाई चौबीस पेज है, एक क्वेश्चन एनपीओ क्या दस पेज में ले जाओगे? तीन पेज में हो जाता है। एक सवाल मैक्सिमम से मैक्सिमम चार पेज में हो जाता है। चौबीस पेज दे रहे हैं तो छह सवाल हो सकता है, शीट की जरूरत ही नहीं है। आप जबरदस्ती के कोई शीट ले रहा है तो आप ये मान के चलो कि मैं भी शीट लेके दिखाऊंगा, उसका कोई मतलब नहीं बनता। ये चीज आप ध्यान रखना, तो हमेशा रखना। और किसी को कुछ मत बताओ भैया, अपना कर लो बस अपने, और ना ही पूछो जब तक अनटिल अनलेस। तो ये सिलेक्शन आप रखना। बाकी मैं कहूंगा आपको अगर कोई क्वेश्चन ऐसा मिल जाए कि आप दो बजे आपने उस क्वेश्चन को देखा, सारे प्रॉफिट वगैरह करा, प्रैक्टिस, और एज it is आ गया, होता है कई बार ऐसा, तो फिर आप ऐसा मत करना, वो क्वेश्चन आपको पूरा माइंड में अगर याद है तो पहले उसे कर लो जाके, ठीक है। तो ये रहेगा हमारा पूरे पेपर करने का पैटर्न। ऑनर्स वालों और प्रोग्राम वालों का सेम पेपर आना है, कोई फर्क नहीं होगा, सेम दोनों के लिए ये, ठीक है, दोनों के लिए बिल्कुल सेम है। तो मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, वैसे ही मैं दो घंटे के आसपास ले चुका हूं, तो ज्यादा टाइम ना लेते हुए आप घर पे जाइए, खाना पीना खा के सोना नहीं है, सिर्फ आपको पढ़ना है। जो टॉपिक रह गया लास्ट क्लास में बता दिया था, स्ट्रेटेजी वाइज खत्म करिए उसको, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जो भी डाउट है बच्चों के आप चैट कमेंट में डाल दीजिए, चैट में डाल दीजिए या फिर व्हाट्सएप पे डाल दीजिए, प्रोग्राम वालों का उसका देखेंगे।
हम आएंगे
ओके बाय।
हाँ।